Hello friends, आज मैं आपको जो हमारे पास ही metal की पुरानी चूड़िये पड़ी रहती हैं, जिनका हम विल्कुल भी use नहीं करते हैं, इनको decorate करना बताती हूँ, देखो, ये मेरे पास रेशम की रीड है, ये इस रेशम से मैं आपको इनको decorate करना बताऊंगी, ये आप रेशम कोई से भ भी बना सकते हो, देखो जैसे मैंने ये दो color से अलग अलग बनाई है, और इनको आप अपनी साड़ी की matching वाले color से भी बना सकते हो, ये रेशम से, एंकर की डॉरी से decorate कर सकते हो, ये मैंने क्रोसे से बनाई है, ये मैंने देखो रेशम के तीन धागे लिए हैं, ये, और ये मेरे पास उन का करोशिया है ये धागे वाला करोशिया है अगर आप चाहो तो ये बारिक वाले करोशिय से बना सकते हो और अगर चाहो तो इस मोटे वाले करोशिय से बना सकते हो मैंने इसको ये वाले उन वाले करोशिय से ही बनाया है देखो इन तीनों धागो को मैंने एक सा चार धागों को एक ही रील से लपेट के गोला बना के तब भी बना सकते हो यह बहुत जल्दी तयार हो जाएंगी और यह पहन के बहुत अच्छे लगी देखो ऐसे यह चूड़ी के बीच में हमने कुरोश्य डाला है और इसको ऐसे करके ऐसे ऐसे चेन बनाई है ऐसे एक पार और देखो यह हमने कुरोश्य ऐसे डाला और यह दागा ऐसे अपनी फिंगर के लेटा और इसको ऐसे लेकर एसे निकाला है और फिर हां से सिंपल चेन बनाई है देखो ऐसे फिर इसको इसको हम पकड़े रखेंगे ऐसे फिर ऐसे निकाला ऐसे यह वाला धाग हमारा भी बीच में रहेगा और हम अब इसको ऐसे बुनते रहेंगे देखो यह मैं सिम्पल चेन बना रही हूँ ऐसे यह आपको बिल्कुल सिम्पल चेन बनानी है ऐसे देखो यह बहुत आसानी से बुना जाएगा और बहुत जल्दी बुना जाता है आपको जब आप शुरू करेंगे तो थोड़ी सी दिक्कत होगी लेकिन उसके बाद आपका हाथ सेट हो जाएगा तो यह जल्दी जल्दी बुनने लगीगा ऐसे इसमें आप 3-4 धागे भी ले सकते हो जा अर्चो जा़ेखो जाएघवृ को अब कर आपको ऐसे बुनना ना। मैं यह ऐसे लेके और ऐसे बनारी ही इसकी बीच में से कड्रोव झाला और पिर इनको को क। दोनों को एक साथ निकाला देखो यह हमारा जीशम का धागा है ऐसे हमने इसको ऐसे डाला क्रोशे को और इस धागी को ऐसे निकाला ओ फिर यह दोनोंको एक साथ निकाल दिकाल लिया ओ आपको पूरी बेंगल पर ऐसे ही बना कर दो अग। जानाइ ग्युटियह एक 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 हैं एफ एक हाल देखो यह मैंने पूरी चूड़ी पे ऐसे ही किया है, देखो ऐसे यह पूरी चूड़ी पे मैंने बुन दिया है, यह थोड़ा सा धागा यहां से आ रहा है, इसको आप कट कर सकते हो, अब हम इसको सिम्पल, क्योंकि यहां पे चेन में तो जाएगा नि, क्योंकि यह बहुत टाइट हो रहा है, तो अब हम इसको यहां से ऐसे ही निकाल के और कैंची से काट देंगे, ऐसे, यह जो हमने जहां से सुरू किया था, वो धागा हमने बीच में लिया था, यह वो वाला धागा है, तो इसको भी हम ऐसे सिजर से काट देंगे, यह देखो, अब हम यहां पे हलका सा गुलू लगाएंगे, और आप इसको सुई से भी अंदर कर सकते हो, देखो, यह ऐसे मैंने पेस्ट कर दिया, और नहीं तो आप थोड़ा सा धागा काट के रेसम सुई में डालके और इसकी बीच से भी निकाल सकते हो, देखो, यह पहन कर ऐसी लगती है, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी करिए और मेरे चैनल को सस्क्राइब करना ना भोलिए धन्यवाद